qurani malumaat part 1।
आपका पहला सवाल यह है, quran मजीद में कितने सूरतें हैं? ए एक सौ तेरह, बी एक सौ चौदह, सी एक सौ पंद्रह, डी एक सौ सोलह। आपका सही जवाब है बी एक सौ चौदह सूरतें। आपका दूसरा सवाल यह है, quran मजीद में कितने पारे हैं? ए उनतीस पारे, बी तीस पारे, सी इकतीस पारे, डी बत्तीस पारे। आपका सही जवाब है बी तीस पारे। आपका तीसरा सवाल, quran मजीद में कितने आयतें हैं? ए छह हजार छह सौ बासठ, बी छह हजार छह सौ चौसठ, सी छह हजार छह सौ छियासठ, डी छह हजार छह सौ पैंसठ। आपका सही जवाब है सी छह हजार छह सौ छियासठ आयतें हैं। आपका चौथा सवाल है, quran मजीद में कितने rukoo है? ए पाँच सौ पैंतालीस, बी पाँच सौ चालीस, सी पाँच सौ छियालीस, डी पाँच सौ इकतालीस। आपका सही जवाब है बी पाँच सौ चालीस rukoo है। आपका पांचवा सवाल यह है, quran मजीद में कुल alfaaj कितने हैं? ए छियासी हजार चार सौ बत्तीस, बी छियासी हजार चार सौ इकतीस, सी छियासी हजार चार सौ तीस, डी छियासी हजार चार सौ इकतीस। आपका सही जवाब है सी छियासी हजार चार सौ तीस alfaaj है। आपका छठा सवाल यह है, quran मजीद में कितने huroof है? ए तीन लाख तेईस हजार सात सौ उनसठ, बी तीन लाख तेईस हजार सात सौ साठ, सी तीन लाख तेईस हजार सात सौ इकसठ, डी तीन लाख तेईस हजार सात सौ बासठ।
आपका सही जवाब है बी तीन लाख तेईस हजार सात सौ साठ हुरूफ है। आपका सातवां सवाल यह है, कुरान मजीद की सबसे लंबी Surat कौन सी है? ए सूरह यासीन, बी सूरह अल फुरकान, सी सूरह अल बकरा, डी सूरह निसा। आपका सही जवाब है सी सूरह अल बकरा सबसे लंबी Surat है। आपका आठवां सवाल यह है, कुरान मजीद की आखिरी Surat कौन सी है? ए सूरह फलक, बी सूरह कौसर, सी सूरह नास, डी सूरह इखलास। आपका सही जवाब है सी सूरह नास कुरान मजीद की आखिरी सूरह है। आपका नौवां सवाल यह है, कुरान मजीद की सबसे छोटी सूरह कौन सी है? ए सूरह फलक, बी सूरह इखलास, सी सूरह कौसर, डी सूरह नास। आपका सही जवाब है सी सूरह कौसर कुरान मजीद की सबसे आखिरी Surat है। आपका दसवां सवाल यह है, कुरान मजीद में कुल मक्की Surat कितनी है? ए तीस, बी उनतीस, सी अट्ठाईस, डी इकतीस। आपका सही जवाब है सी अट्ठाईस कुरान मजीद में कुल मक्की Surat है।